Hello friends, आपका स्वागत है आपके ही चैनल पर, जिसमें आज हम लोग देखेंगे सिर दर्द, headache या हम साथ में बोलेंगे migraine की जो प्रॉब्लम होती है वो क्या होती है, जो कॉमन हेडेक्स होते हैं वो कौन-कौन कारण से होते हैं, कौन से रीज़न हैं, साथ में इसमें आपको क्या विशेष लक्षण मिल सकता है और कौन सी एक विशेष होम्योपैथिक दवाई लें सभी प्रकार की headache के लिए जो आपके घर में होनी चाहिए, वो मैं आपको बताऊंगा। तो जब हमें सिर में दर्द होता है तो हम उसे headache बोलते हैं। headache के बहुत सारे कारण होते हैं, लेकिन जो कॉमन जो रीज़न होते हैं, जो जिससे हम रोज़ाना उसके संपर्क में आ सकते हैं, उसके द्वारा होने वाला जो सिर दर्द है, उसके कारण जो होने वाला जो migraine वाला जो दर्द है, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। सबसे कॉमन जो है सिर में दर्द जो होता है वो शरीर में खून की कमी, यदि कोई उसके शरीर में खून की कमी हो जाती है, एनीमिया हो जाता है, हीमोग्लोबिन कम हो जाता है, उनमें headache होने के चांसेस बहुत कॉमन होते हैं। यदि कई बार किसी को लंबे समय से यदि headache हो रहा है, headache होता है, ख़त्म हो जाता है, फिर सिर में दर्द बना रहता है, तो वो अपने खून की जांच करा ले, उसमें कई बार आपको निकल के आएगा खून की कमी, तो खून की कमी को दूर करेंगे तो headache आपका ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा। इसके अलावा जो लोग स्कूल जाते हैं, स्कूल वाले बच्चे होते हैं, उनमें भी एनीमिया होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। जो ब्लीडिंग, मतलब जो वुमेन में ब्लीडिंग होती है, ज़्यादा ब्लीडिंग होती है, उनमें भी headache होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं खून की कमी के कारण। इसके बारे में बात करते हैं हम लोग, यदि किसी के शरीर में ग्लूकोज की कमी हो जाती है, मतलब प्रॉपर डाइट नहीं लेगा और बॉडी के अंदर शुगर की कमी होने लगती है, उनमें भी कई बार हमको headache मिलता है। ठीक है, इसके अलावा बात करेंगे यदि कई लोग आँखों का उपयोग ज़्यादा करते हैं, मोबाइल चलाने में, कंप्यूटर चलाने में, स्टडी करने में, उनमें भी बहुत सारे लोगों को headache की साम मतलब headache उनको होता है। जैसे स्कूल वाले बच्चे हैं, कॉलेज वाले बच्चे हैं, कोई कंपटीशन का एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उनमें ज़्यादा वो स्टडी करते हैं तो आंखों पे जोर पड़ता है, जिस कारण से आंखों में उनको दर्द मिल सकता है। इसके अलावा बात करते हैं यदि किसी को दांत के कारण सिर में दर्द हो रहा है, दांत में कोई कैविटी हो गई है, दांत में छेद हो गया है और दांत हिल रहा है, तो दांत के कारण यदि सिर में दर्द होता है, मतलब दांत के दर्द के कारण भी क्या हो सकता है, सिर में दर्द हो सकता है, उसमें भी हमें जो आपको दवाई बताऊंगा वो वेरी इफेक्टिव होगी। इसके अलावा बात करते हैं यदि किसी को कान की प्रॉब्लम है, कान में इन्फेक्शन बना रहता है, कान से हमेशा आ, पस बहता रहता है, यदि किसी के कान बहता रहता है, यदि उस कारण से भी किसी को सिर में दर्द हो सकता है, उसके लिए जो दवाई बताऊंगा वो इफेक्टिव है। इसके अलावा कई बार बहुत सारे लोगों को sinus की प्रॉब्लम होती है। sinus जो होता है वो आपके जो आ, जो आपका हेड होता है, फोरहेड हम जिसे बोलते हैं, ठीक है, माथा, वहाँ पर भी sinus होते हैं। इसके अलावा नाक के आजू बाजू भी sinus होते हैं। यदि दोनों में से कोई भी sinus इन्वॉल्व होते हैं तो उससे भी कई बार सिर में दर्द बना रहता है। इसके अलावा यदि किसी को सर्वाइकल की प्रॉब्लम होती है, सर्वाइकल की प्रॉब्लम होती है मतलब आपकी गर्दन वाली बात कर रहा हूँ, तो उसमें यदि सर्वाइकल प्रॉब्लम होगी तो उस कारण से भी सिर में दर्द होता है, ठीक है। इसके अलावा कोई डिप्रेशन में होता है, कोई एंजाइटी में होता है, उस कंडीशन में भी कई बार क्या होता है, लोगों को headache मिलता है। इसके अलावा यदि किसी का पेट ख़राब होता है, पेट में गैस बन जाती है तो headache हो सकता है। यदि किसी को कॉन्स्टिपेशन होता है तो headache हो सकता है। कोई आ, किसी ने हैवी डाइट ले ली, ऑयली फूड खा लिया, इंडाइजेशन हो गया तो headache हो सकता है। इसके अलावा tension के कारण भी क्या होता है, कई बार किसी किसी लोगों में headache की संभावना मिलती है। तो ये सब कॉमन कारण होते हैं जिस कारण से headache हमको मिल सकता है। इस headache में कभी-कभी क्या होता है, उल्टी भी आती है, उल्टी भी आने के चांसेस होते हैं, उल्टी का मन भी करता है। इसके अलावा बता दूं, यदि किसी को headache हो रहा है और वो 40 साल का है, 40 साल की एज का है, 40 साल से बाद वाला है, और यदि उसको headache होता है तो ये जो दवाई बता रहा हूँ वो उसके में काम नहीं करेगी। जो 40 साल है, 40 साल से अधिक है, उसमें काम नहीं करेगी। क्यों? यदि 40 साल वाला है और उससे अधिक एज वाला है, उसको सिर में दर्द हो रहा है और साथ में उसको बीपी की प्रॉब्लम है, याद रखें ब्लड प्रेशर के साथ यदि headache होता है तो ये दवाई उतनी ज़्यादा काम नहीं करेगी, क्योंकि ब्लड प्रेशर सही करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपका जो है headache कम हो जाएगा। तो वैसी कंडीशन में दवाई काम नहीं करती है। लेकिन बाकी सब जो मैंने आपको कारण बताए उनमें जो दवाई है जो मैं बताने वाला हूँ, रामबाण की तरह काम करती है। कोई भी होम्योपैथिक शॉप में आपको मिल जाएगी। दवाई का नाम है chionanthus. Chionanthus नाम का मदर टिंचर आपको लेना है, जिसकी 15 से 20 बूंद सुबह, 15 से 20 बूंद शाम को आपको लेना है। आधा कप पानी में, चाहे चीनी मिट्टी या कांच का बर्तन हो, उसमें आपको लेना है। और यदि आपको ज़्यादा प्रॉब्लम है तो इसको 3 बार भी ले सकते हैं, 15 से 20 बूंद सुबह, दोपहर, शाम, आधा कप पानी में। यदि बहुत ज़्यादा headache हो रहा है तो इसकी इस दवाई का 10-10 बूंद आप 15-15 मिनट गैप में ले लीजिए। 10 बूंद लीजिए, फिर 15 मिनट बाद लीजिए, फिर 15 मिनट बाद लीजिए। जो आपका एपिसोड आया है headache का वो आपका ख़त्म हो जाएगा और आप headache जो सिर में जो दर्द हो रहा है उससे आप मुक्त हो जाएंगे। इस दवाई को लगातार आप कुछ दिन तक उपयोग करिए, कम से कम आपको इसको 1 महीने उपयोग करना है। बहुत पुराना सिर दर्द है, बहुत पुराना migraine है तो इसको लगभग 3 महीने उपयोग करिए। आपका जो पुराना सा पुराना migraine है, पुराना सा पुराना सिर दर्द है, नया सिर दर्द है, वो हमेशा के लिए आपका ख़त्म हो जाएगा। इस दवाई को आपको प्रॉपरली यूज़ करना है। अच्छी कंपनी की दवाई ले लीजिए, होम्योपैथिक शॉप में इजीली मिल जाएगी। इसके अलावा आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आपको इस प्रकार की वीडियोस मिलते रहे और जो आपकी नॉलेज है वो अपडेट होता रहे।
और यदि आप मुझसे कोई क्वेश्चन करना चाहते हैं तो आप कमेंट कर सकते हैं, जिसका आंसर मैं देने की पूरी कोशिश करूँगा। नमस्कार।